नमस्कार, मैं हूं मनविंदर। MBNNetwork पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। आम आदमी पार्टी के अंदर का घमासान अब सड़कों पर आ गया है। सड़कों पे आ गया है, मैं क्यों कह रही हूँ? क्योंकि ये सब चीजें अब लोगों को दिखाई देने लगी हैं। अब Raghav chadha ने मनीष सिसोदिया, sanjaysingh, आतिशी मार्लेना सबको पीछे छोड़ दिया है और खुद खुद को बॉस घोषित कर दिया है। आप समझ रहे हैं कि Kejriwal की जमानत, arvind kejriwal, दिल्ली के सीएम arvind kejriwal की जमानत का भी कोई आसार नजर नहीं आ रहा। और सुनीता Kejriwal अलग से हरियाणा के बेटे के लिए रो रही हैं, भीख मांग रही हैं कि उन्हें आप किसी तरीके से जितवा दीजिए। लेकिन जीत और हार की बात तो बहुत दूर की बात है, अभी तो सीट शेयरिंग पे बात अटकी हुई है। किसमें? कांग्रेस और आम आदमी पार्टी में। इसमें अब Raghav chadha बॉस बन रहे हैं, सब चीजों को डिसीजन वो ले रहे हैं। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे मेरा वही निवेदन, वही आग्रह, चैनल को subscribe कर लीजिए, बेल आइकॉन को हिट कर दीजिए ताकि आपको मेरे सभी वीडियो सबसे पहले मिले। और कंटेंट अगर पसंद आ रहे हैं तो लाइक ज़रूर कीजिए एंड comment भी कीजिए। और सभी राष्ट्रवादी नेशनलिस्ट चैनल के प्रति अपना स्नेह बनाए रखिए। तो मैं बात कर रही थी Raghav chadha की, आम आदमी पार्टी के बॉस कैसे बने हैं। लेकिन इसको समझने से पहले आप ये समझिए कि ये स्थिति क्यों बनी है, क्योंकि arvind kejriwal जेल में है। दिल्ली शराब नीति घोटाले में Central Bureau of Investigation, I mean cbi ने अपनी जांच पूरी कर ली है। बार-बार कोर्ट में यही सवाल हो रहा था ना कि आप जांच पूरी कर लीजिए, आप हमें सबूत दिखाइए, तो अब वो मोमेंट आ चुका है। हालांकि आप सबको पता है कि आदेश जो है सुरक्षित रखा हुआ है, लेकिन लगातार cbi अपना काम कर रही है, ed अपना काम कर रही है। जांच एजेंसी ने राउज एवेन्यू कोर्ट में अपनी पांचवी और आखिरी चार्जशीट दाखिल कर दी है। cbi ने यह आरोप लगाया है कि मुख्यमंत्री arvind kejriwal शराब नीति बनाने में और उसे लागू करने में डे वन से ही इस आपराधिक साजिश में शामिल थे, जिसे वो नकारते रहे हैं कि मेरा इससे कुछ लेना देना नहीं, मैंने तो इसमें कुछ किया ही नहीं, मेरे तो कहीं साइन ही नहीं है। अब कहीं साइन नहीं है, लेकिन आपकी कंसेंट तो मायने रखती है ना। कंसेंट से तो आप नहीं भाग सकते।
अच्छा, ये भी बात समझ में आ रही है, ये भी जानकारियां निकल के आ रही हैं कि वो डे वन से ही शराब नीति के प्राइवेटाइजेशन का मन बना चुके थे। इसीलिए उन्होंने अपने चारों तरफ एक मजमा बनाया हुआ था, लोगों से कांटेक्ट कर रहे थे और साउथ ब्लॉक, साउथ ब्लॉक के वो लगातार टच में थे। और देखिए उन्होंने ये मन बनाया हुआ था, ये कैसे पता चल रहा है? क्योंकि जिस समय कोविड काल चल रहा था, पेंडेमिक में एक टाइम ऐसा आया था कि जब फ्लाइट्स भी बंद कर दी गई थी, लेकिन साउथ ब्लॉक के लोगों को दिल्ली लाने के लिए एक स्पेशल फ्लाइट का अरेंज किया गया था। उसमें वो लोग आते हैं, तब सब बातें फाइनल होती हैं। तो it means वो शराब नीति के प्राइवेटाइजेशन का मन बना चुके थे ना, और ये सब बातें उनके दिमाग में चल रही थी। उनके दिमाग में ये था कि उन्हें ये करना है। और चार्जशीट ये कहती है कि मार्च 2021 में जब उस समय के डेप्यूटी सीएम manishsisodia की अध्यक्षता में शराब नीति तैयार की जा रही थी, तब Kejriwal ने ये कहा था कि पार्टी को पैसों की जरूरत है। लुक एट दिस, मतलब अगर पार्टी को पैसों की जरूरत है तो आप डाका मारिएगा, आप गलत काम करिएगा, आप जनता का पैसा लूटिएगा, क्या-क्या करिएगा आप। पार्टी को पैसों की जरूरत है, इसलिए उन्होंने अपने करीबी और आम आदमी पार्टी के मीडिया और संचार प्रभारी विजय नायर को फंड जुटाने का काम सौंप दिया था। मतलब लोगों को काम सौंप दिया, इट मीन्स उन्होंने कुछ नहीं किया। अरे आपके ऑर्डर पे ही तो सब आदमी मार्केट में पैसा जुटाने का काम कर रहे थे। तो दोषी वो है जो गया या आप हैं जिन्होंने भेजा। ये बात बिल्कुल सिंपल है और समझने की बात है। अब इससे cbi का माइंडसेट पता चल रहा है। इससे जमानत का भी स्टेटस आप समझ लीजिए कि जमानत का स्टेटस क्या होगा। दो चीजें इस समय कोर्ट में हैं, जमानत एंड गिरफ्तारी। जमानत पर जो आदेश है वो सुरक्षित है। अब ऐसे में जब कोर्ट में सब कुछ चल रहा है तो Raghav chadha ने अपना हाथ साफ कर लिया। उन्हें लगा कि अब तो Kejriwal अभी आने में वक्त लगेगा, Kejriwal अभी जमानत पाने में अभी थोड़े से मुश्किल में है, उतने में वो अपना काम कर लें। तो उन्होंने Kejriwal के अधिकारों पर ही हाथ साफ कर लिया। अब वो पार्टी के सारे फैसले ले रहे हैं। जेल में मिलने के लिए देखिए sanjaysingh को जेल प्रशासन ने भगा दिया कि आप जाइए यहाँ से, और वो Kejriwal से मिलने के लिए हाई कोर्ट गए हुए हैं। लेकिन इधर Raghav chadha वो आम आदमी पार्टी के बॉस बन गए हैं। बहुत सारे लोग हैं सीट शेयरिंग पे बात करने के लिए, manishsisodia है, जो डिप्टी सीएम है, यानी कि दो नंबर पे हुआ ना टेक्निकली देखा जाए तो, और मिसेस Kejriwal हैं, हालांकि चलिए उनको तो इतनी बुद्धि है नहीं, वो तो एक ही जगह पे उनकी सुई अटकी हुई है कि मेरे पति को गलत तरीके से फंसा दिया है, उससे आगे वो सोच नहीं सकती हैं। लेकिन आतिशी मार लेना है, सौरभ भारद्वाज हैं, sanjaysingh है, लेकिन सबको बाईस पास करके Raghav chadha आम आदमी पार्टी के बॉस बन गए हैं। अब देखिए, हरियाणा में चुनाव में कांग्रेस के साथ आम आदमी पार्टी गठबंधन के लिए सोच रही है, लेकिन इसमें देखिए एक बड़ी खबर आ रही है। आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद जो है Raghav chadha और कांग्रेस के हरियाणा प्रभारी दीपक बाबरिया, उनके बीच में एक राउंड बात हुई है और दूसरे राउंड की भी बात हुई है। अब जो बातें छन करके आ रही हैं उसमें कांग्रेस आम आदमी पार्टी को केवल और केवल पांच सीटें दे रही हैं। बात शुरू हुई थी बीस सीटों से, बीस सीटों से दस सीट पे आए और अब पांच सीटें रह गई हैं। तो ये जो बॉस बने घूम रहे हैं Raghav chadha, इनको तो Kejriwal खा जाएंगे। पांच सीटों पे आम आदमी पार्टी कभी भी तैयार नहीं होगी। लेकिन जो स्थिति है आम आदमी पार्टी की, उसमें तो वो किसी भी प्लेटफॉर्म पे जाकर के मान सकती है। अब काफ़ी ना नुकुर के बाद ये समझा जा रहा है कि आम आदमी पार्टी इसके लिए तैयार हो गई है और इस पे बड़ा फैसला आज आ सकता है, आज यानी कि सोमवार को, और गठबंधन का भी ऐलान हो सकता है। Raghav chadha ने रविवार को ये कहा था कि कांग्रेस और उनकी पार्टी दोनों ही अपनी व्यक्तिगत आकांक्षाओं को एक तरफ रख के हरियाणा के चुनाव के लिए गठबंधन पर तैयार है। अब उन्होंने ये कहा है कि गठबंधन पर बातचीत पॉजिटिव दिशा में आगे बढ़ रही है, हमें अच्छे नतीजों की उम्मीद है। अब वो बॉस वाली भाषा बोल रहे हैं। हालांकि उन्होंने ये भी साफ किया कि आम आदमी पार्टी गठबंधन में आगे नहीं बढ़ेगी अगर कोई विन विन सिचुएशन ना हो तो। और कहा यह भी जा रहा है कि बातचीत पॉजिटिव माहौल में ही हो रही है, लेकिन आपको पता है कि आ, कांग्रेस जो है वो सब बातें पहले गुडी गुडी करती है और ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर वो चाहती है। ये अखिलेश यादव के साथ भी किया था, लेकिन अखिलेश यादव ने उनको बहुत ठिकाने पे रखा था, उनका दिमाग जो है सही करके रखा था। हालांकि जो फिर बाद में कांग्रेस चाह रही थी उसके नज़दीक तक rahul gandhi पहुंच गए थे। खैर वो यूपी की बात थी, ये हरियाणा की बात है। तो दोनों पार्टियां हरियाणा के लोगों की मांग को प्राथमिकता दे रही हैं।
और ये भी कह रहे हैं कि हम साथ-साथ चुनाव लड़ने की इच्छा रखते हैं। लेकिन सीट शेयरिंग सबसे बड़ा लिटमस टेस्ट यही होता है गठबंधन में। तो Raghav chadha ये कह रहे हैं कि सीट बंटवारे पे बॉल टू बॉल टिप्पणी मैं नहीं कर सकता। अब उन्होंने ये कह करके खुद को बचा लिया है। दोनों पार्टियां गठबंधन चाहती हैं, इसके लिए दोनों ही लोग काम में लगे हुए हैं। लेकिन अभी मैं एक चीज़ आपको स्पष्ट कर दूं कि आम आदमी पार्टी की जो आ, कहना चाहिए कि अंदरूनी लड़ाई की वजह से जो स्थिति है वो ज़्यादा अच्छी नहीं है। लड़ाइयाँ तो कांग्रेस में भी हैं, लेकिन आम आदमी पार्टी उतनी बड़ी पार्टी नहीं ना है। कांग्रेस पार्टी बड़ी पार्टी है। आम आदमी पार्टी ने पहले 20 सीटें मांगी, लेकिन जब उसे लगा कि शायद इस पे बात नहीं बन पाएगी तो उसने कम से कम 10 सीटों पे अलायंस करने का प्रस्ताव दिया। लेकिन अब जो पता चल रहा है, अब जो जानकारी आ रही है, उसके मुताबिक कांग्रेस केवल और केवल 5 सीटें देने की स्थिति में है। हालांकि Raghav chadha ये कह रहे हैं कि कितनी सीटों पर बातचीत हो रही है ये अभी हम नहीं कह सकते। यानी कि 12 सितंबर से पहले कुछ ना कुछ फैसला तो हो ही जाएगा, क्योंकि उसके बाद तो फिर समय नहीं बचेगा। वो ये भी कह रहे हैं कि अगर विन विन सिचुएशन नहीं बनती तो फिर हम अकेले ही चुनाव लड़ेंगे। लेकिन वो ये भी कहते हैं कि अभी हमने आस उम्मीद नहीं छोड़ी है, नतीजा कुछ अच्छा ही निकलेगा। अच्छा, ये जो मैं आपसे बात कर रही हूँ ना सीट शेयरिंग की, तो इसमें देखिए आम आदमी पार्टी का आप स्टैंडर्ड देखिए, 20 सीट, फिर 10 पे आ गए, अब 5 पे आ गए हैं। अब अगर इन्हें 2 सीट भी मिल जाएंगी ना तो भी ये वहाँ कूद कूद के चुनाव लड़ने के लिए पहुंच जाएंगे। तो ये क्या हुआ, मतलब जो लोकसभा चुनाव था उसमें भी यही ड्रामा हुआ था। अब देखिए इनकी बिल्कुल लास्ट मोमेंट पे सहमति बनती है, उससे होता क्या है, उससे जो दूसरी तीसरी पार्टी होती है उसको फायदा मिलता है। और यहाँ भी इनकी नासमझी के कारण ऐसा ही हो सकता है। और वो तीसरी पार्टी कौन है? भारतीय जनता पार्टी। तो अभी तो देखिए ड्रामा वो लोकसभा एक अलग बात थी, उसके नतीजे सामने हैं। दिल्ली से कांग्रेस और आम आदमी पार्टी दोनों का सुपड़ा साफ हो गया। लेकिन विधानसभा में थोड़ी सी स्थिति अलग होती है, इसलिए अब देखिए ये खेल हो रहा है, बहुत टाइम कम रह गया है, लेकिन ये खेल केवल Kejriwal को दिखाने के लिए ही Raghav chadha कर रहे हैं, इसके अलावा और कुछ नहीं है। Raghav chadha की सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ता, उन्हें एक भी सीट ना मिले। लेकिन हाँ, Arvind Kejriwal जेल के अंदर टीवी तो देख ही रहे हैं और उनको एक मैसेज जाना चाहिए कि सीट शेयरिंग के लिए कौन काम कर रहा है। इसीलिए उन्होंने sanjaysingh, manishsisodia, सबको कहते हैं ना लात मार दी है और खुद आगे आकर के पिक्चर में आ गए हैं कि जैसे वही सब कुछ कर रहे हैं, वही बॉस है। अब बॉस को जो जेल के अंदर बैठा हुआ है उसको ये कम्युनिकेट हो रहा है ना कि Raghav chadha कुछ कर रहे हैं, manishsisodia तो कुछ कर ही नहीं रहे हैं, sanjaysingh तो कुछ कर ही नहीं रहे हैं। तो दोस्तों, आपने मेरे साथ पूरा वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। एंड, uh, आप मेरे वीडियोस को लाइक करते रहिए, comment ज़रूर करा करें दोस्तों। comment में आप कंजूसी मत कीजिए, नहीं तो फिर बताइए मुझे कैसे पता चलेगा कि आप मेरे वीडियोस के बारे में क्या सोचते हैं, मेरे कंटेंट के बारे में आप क्या सोचते हैं। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही। आप अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें, खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद, जय भारत।